Hey everyone, welcome to our channel SK Creation. Hope you all are good and safe. So friends, इस वीडियो में हम क्रिसमस फेस्टिवल के लिए पार्टी वेयर गॉन बनाना सीखेंगे। ये एक Frill Gown है जिसमें हमने फोर लेयर लगाए हैं और हमने कमर के पास इसमें कमर बेल्ट ऐड किया है और नेक के पास हमने थोड़ा डेकोरेट किया है फ्लावर से। होप वीडियो पसंद आएगी आपको। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, दोस्तों के साथ शेयर और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, इसमें हमने बहुत ही अच्छी खासी घेर दी है जो इस ड्रेस का जो लुक है ना उसे इन्हेंस कर रही है। ये देखिए, इसे आप पार्टी वेयर के लिए भी यूज़ कर सकते हो और ये ड्रेस अभी बहुत ट्रेंड में है। तो चलिए इस ड्रेस की कटिंग व स्टिचिंग सीखते हैं। ये फुल ट्यूटोरियल है। आप यहाँ पर मेजरमेंट देख लें और अपने अकॉर्डिंग इसे सेट कर लें। तो फ्रेंड्स, इसके लिए जो हमने फैब्रिक लिया है ना, एक नेट फैब्रिक है जो थ्री मीटर है और अस्तर फैब्रिक जो हमने लिया है वो टापेटा फैब्रिक है और वो हमारी टू मीटर फैब्रिक है। ये हमारा अस्तर में जाएगा लाइनिंग में। तो चलिए सबसे पहले हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे। तो हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करनी है। सबसे पहले मैं बताती हूँ मैं आपको पेपर में कि कैसे कट करना है। तो हमने एक पेपर लिया, इससे हमने सबसे पहले हाफ फोल्ड किया। सेम फैब्रिक को ऐसे ही हाफ फोल्ड करनी है। इसके बाद जो हमारा कॉर्नर है ना, हमें इस तरीके से फोल्ड करना है। आपको याद रहे कि जो फैब्रिक का फोल्डेड साइड है ना, वो नीचे की साइड आना चाहिए और जो भी आपका कमर साइज़ हो उसे फोर से डिवाइड करें और प्लस वन इंच एक्स्ट्रा ले और ऊपर में मार्क कर ले। हमें फैब्रिक की जो लेंथ है ना वो फोर्टी चाहिए। हम टू इंच एक्स्ट्रा ले रहे हैं ताकि ये सिलाई के बाद फोर्टी इंच की हो जाए। तो फोर्टी टू इंच पे आपको पूरे में मार्क करनी है सर्कल के डिज़ाइन का, इस तरीके से। और फ्रेंड्स, वहाँ पर साइड में ना हमारा दो जो पल्ला है उसमें हमारी फैब्रिक नहीं आ रही है, तो उसके लिए जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा ना उसे हम कट करके वहाँ पर रखकर सिलाई कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, आपको इस तरीके से कट करना है ये गॉन का। फ्रेंड्स, ये ना हमारा जो गॉन बना है ना, ये हाफ सर्कल में बना है। हमें इसमें ज़्यादा घेर नहीं चाहिए। मैंने इसे नॉर्मल वेयर के लिए डिज़ाइन किया है तो इसलिए हमें इसे आधा सर्कल में ही बनाएंगे तो भी ये परफेक्ट घेर रहेगा इतना। अगर आप चाहो तो आप इसे और ज़्यादा एक्स्ट्रा फैब्रिक लें और पूरा घेर कर सकते हैं। आपको ऐसा ही दो पल्ले काटने होंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा फैब्रिक टू फोल्ड में इतना घेर है और ये इस तरीके से ओपन होगा। अब हमें यहाँ पर मार्क करनी है कि फ्रिल कहाँ लगानी है। तो ऊपर की साइड से ना हमें टेन इंच पे मार्क करना होगा। हमें यहाँ पर चार फ्रिल लगानी है तो टेन टेन करके हमें फोर्टी तक प्लेसेस में मार्क करनी होंगी और टू इंच हमारा सिलाई में जाएगा, इसलिए हमें नीचे की साइड से फोल्ड करना होगा। तो हमने टेन इंच पे मार्क कर लिया। ये देखिए फ्रेंड्स, इसके बाद देखिए हमने मार्क कर लिया है। यहाँ पे आपको थ्री पीस मार्क करनी है और एक ऊपर आएगा। ये हमारा नेट फैब्रिक है जिसमें हमें ट्वेल्व इंच की फ्रिल चाहिए। वन इंच सिलाई में जाएगा और वन इंच नीचे की साइड में एक्स्ट्रा आएगा, इसलिए हमने ट्वेल्व लिया है। तो दो इंच आप एक्स्ट्रा लें फ्रिल की लेंथ, जितना भी आप मार्क कर रहे हो ना, उसमें टू इंच एक्स्ट्रा लेना कंपलसरी है। तो इस तरीके से हमें मार्क करनी है और लाइन स्ट्रेट ड्रॉ करें और उसे कट कर लें। ये हो गई हमारी फ्रिल की मार्किंग और कटिंग। बहुत इजी है फ्रिल काटना। हमने यहाँ पर सर्कल फ्रिल नहीं रखा है, स्ट्रेट में रखा है फ्रिल को। इस तरीके से हमें इसे कट कर लेनी है। तो हमारी फ्रिल की भी कटिंग हो चुकी है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे यहाँ पे बहुत सारे पल्ले आ गए थे। अब इसके बाद ये जो हमने मार्क किया है ना, अब पूरे फैब्रिक पे मार्क कर लो ये। और उसके बाद जो मार्क है ना, हमें उसके ऊपर जो ये हमने फ्रिल कट किया है उसे रखनी है और सिलाई लगानी है। फ्रिल को हमें फोर टाइम सिलाई लगानी होगी। तो ये हमारा फर्स्ट टाइम, फिर देन एक इसके नीचे आएगा, फिर एक और नीचे और एक सबसे ऊपर आएगा। तो फ्रेंड्स मैंने बता दिया कि किस तरीके से फ्रिल लगानी है। मैं एक बार इसे सेट कर ले रही हूँ, फिर मैं आपको शो कर दूँगी। आपको सेम वैसा ही फ्रिल को रखना है और सिलाई करनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से फ्रिल को सेट करनी है और इसके ऊपर सिलाई कर लेनी है। अब चलिए हम टॉप पार्ट की कटिंग कर लेते हैं। उसके लिए मैंने फैब्रिक लिया, इसे मैंने टू फोल्ड किया, फिर देन फैब्रिक हमारी फोर फोल्ड हो गई। अब उसके बाद ऊपर की साइड में शोल्डर के लिए सिक्स इंच पे मार्क करना है। जो भी शोल्डर साइज़ हो उसे टू से डिवाइड करें। सेम आर्महोल के लिए जो भी आर्महोल साइज़ हो उसे टू से डिवाइड करें। और हमारी फैब्रिक की जो लेंथ है ना टॉप पार्ट की, वो सिक्सटीन इंचेज़ है। हमें फिफ्टीन चाहिए, हमने वन इंच एक्स्ट्रा लिया है। और इस तरीके से आपको मार्क करनी है और आर्महोल ड्रॉ कर लेना है। पहले फ्रंट स्ट्रेट में, फिर अंदर की साइड में ना वन इंच का माइनस करते हैं ताकि हम फ्रंट और बैक दोनों आर्महोल ड्रॉ कर सकें। तो ये हमारा फ्रंट, देन हमारी बैक आर्महोल। इसके बाद फ्रेंड्स नेक की जो विड्थ है ना वो हमें थ्री इंच रखनी है और इसके बाद शोल्डर में हाफ इंच का डाउन देंगे और मार्क कर लेंगे। नेक जो है ना बैक नेक, उसकी लेंथ हमने थ्री इंचेस रखी है और जो हमारा फ्रंट नेक है उसकी लेंथ हमने फाइव इंचेस रखी है। बैक में हम गोल शेप का नेक रखेंगे और फ्रंट में वी नेक। और इस तरीके से हम लाइन ड्रॉ कर लेंगे। आप नेक की जो लेंथ है अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो। और फिर हमें जो हमारा चेस्ट साइज़ हो उसे फोर से डिवाइड करें, प्लस वन इंच एक्स्ट्रा लें जो कि सिलाई में जाएगा। सेम यहाँ पर जो भी कमर साइज़ हो उसे फोर से डिवाइड करें and plus one inch extra. और इस तरीके से लाइन ड्रॉ करते हुए सारे लाइंस को दूसरे से मिला लें और जो भी फैब्रिक है जो हमने लाइन ड्रॉ किया है उसे हम कट कर लेंगे। और जो बैक नेक है ना बस उसकी कटिंग करेंगे इस फैब्रिक पे। फ्रंट नेक और फ्रंट आर्महोल हम अलग करके फैब्रिक को कट करते हैं। तो इस तरीके से आपको फैब्रिक को साइड करनी है और जो हमारा ऊपर का फैब्रिक है ना इसके थ्रू हमें फ्रंट नेक जो मार्क था उस पर कट करना है एंड देन हमारी आर्म होल हमें उसे कट कर लेना है। फैब्रिक को एक दूसरे के बराबर सेट करके रखें और इस तरीके से कट कर लें। तो फ्रेंड्स ये हमारा टॉप पार्ट था। अब हमें यहाँ पर बनानी होंगी स्लीव्स। तो उससे पहले जो हमने नेक कट किया है ना, हमें जो नेक है ना उसके अकॉर्डिंग फैब्रिक कट करनी है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा लेनी है।
ओके फ्रेंड्स, तो चलिए अब स्लीव्स की कटिंग कर लेते हैं। तो हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड कर लिया। जब भी शोल्डर साइज़ हो उसे टू से डिवाइड करें एंड प्लस वन इंच एक्स्ट्रा लें जो कि मार्जिन में जाएगा। स्लीव्स में हम थ्री इंच का डॉन देते हैं और इस तरीके से ऊपर वाले कॉर्नर से हम इसे मिला देंगे स्केल की हेल्प से, एकदम लाइन ड्रॉ करते हुए। अब इसके बाद इसका हम मिड पॉइंट फाइंड करेंगे और अंदर से हम हाफ इंच में इस तरीके से करते हुए कर्व ड्रॉ कर लेंगे। ये हमारी आर्मोल ड्रॉ हो चुकी है। नीचे की साइड में जो भी आपका कलाई का मेजरमेंट हो उसे टू से डिवाइड करें और प्लस वन इंच एक्स्ट्रा लें जो कि सिलाई में जाएगा। और एक्स्ट्रा फैब्रिक रखना है आपको तो आप टू इंच एक्स्ट्रा लें, इस तरीके से मार्क कर लें एंड then हम इसे कट कर लेंगे। जो हमने लाइन ड्रॉ किया है सेम उसके अकॉर्डिंग हमारा फैब्रिक कट हो चुका है स्लीव्स का। अब फ्रेंड्स, जिस तरीके से हमने फ्रंट आर्मोल में थोड़ा सा डॉन दिया था ना, सेम स्लीव्स में भी वन साइड में हमें डॉन देनी होती है। तो हमें वन इंच का इस तरीके से डॉन देना होता है ताकि हमारी स्लीव्स झुके नहीं, एकदम परफेक्ट फिट आए। अब फ्रेंड्स, सबसे पहले नेक की सिलाई कर लेते हैं। तो ये हमारा जो वी वाला नेक था ना, हमें इसके ऊपर फैब्रिक रखनी है और वन टाइम सबसे पहले स्टिच देना है और इसके बाद फैब्रिक को जस्ट उसके अपोजिट अंदर की साइड में करेंगे और हम इसके ऊपर स्टिच कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आपको वन टाइम में स्टिच देनी है और जब हमने स्टिच किया है ना, उसके नज़दीक में आप दो चार कट्स लगा लो, जिससे फैब्रिक आसानी से मुड़ जाता है, कोई भी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करता है। और आप अपने फिंगर से प्रेस करते हुए ना, जो ये शेप है ना, उसे ड्रॉ कर लो ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से अब हम इसे अंदर की साइड में भेजेंगे और हम इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। इस तरीके से रखते हुए आपको उसके उसके ऊपर इसका शेप के अकॉर्डिंग सिलाई लगानी है। सो नेक की भी सिलाई हो चुकी है। जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट कर लेंगे। इसके बाद पीछे की साइड में जो फैब्रिक है ना, उसे हमें अंदर की साइड में फोल्ड करना है और इसके ऊपर सिलाई कर लेनी है। ये देखिए हमारे नेक की सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। अब इसके बाद ना ये जो प्लेस है ना, ये हमारा प्लेन फैब्रिक है, तो थोड़ा सा इसे हम डेकोरेट करेंगे। तो मैंने ऐसे फ्लावर लेस लिया है, इसे मैंने फैब्रिक से कट किया था। तो इस तरीके से हम वन वन पीस अलग कर लेंगे और हम इसे केवल नेक के पास अप्लाई करेंगे। आप चाहो तो अपने अकॉर्डिंग कहीं पे भी अप्लाई कर सकते हो। ये नेक के पास थोड़ा अलग लुक देगा। तो हम इसके ऊपर मार्क कर लेते हैं और हमें जहाँ पर इसे लगानी है वहाँ पर हम इसे सेट कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमें one two three and then four, हम यहाँ पर फोर फ्लावर लगा रहे हैं क्योंकि मैंने कमर के पास कमर बेल्ट लगाया है तो ऑलरेडी यहाँ पर लुक इन्हेंस हो चुका है। तो इसलिए फ्रेंड्स इसे हम ग्लू गन की हेल्प से लगा लेंगे या फिर आप फैब्रिक ग्लू अप्लाई कर सकते हो। मैंने यहाँ पर फैब्रिक ग्लू लिया है। ये देखिए, ये ये आराम से चिपक जाता है। अगर ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है तो आप उसके लिए इसके ऊपर सिलाई कर लो, आप इसके ऊपर ग्लू लगा लो, फिर देन ये फैब्रिक है तो आप इसके ऊपर सिलाई कर सकते हो। तो मैं एक बार इसके टॉप में स्टिच कर लूँगी ताकि ये ऊपर नीचे ना हो और ये लंबे समय तक टिके। तो चलिए फ्रेंड्स, इसके टॉप में वन टाइम स्टिच कर लेते हैं।
जो है ना बस आपको मिडल में सिलाई करनी होगी। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें इसके ऊपर सिलाई करते जानी है। और लास्ट में जो फ्लावर है ना वहाँ पर हम टू टाइम स्टिच कर लेंगे ताकि स्टिच ओपन ना हो। इसके बाद ये हमारी सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। सिलाई होने के बाद एकदम परफेक्ट नेक के पास एक नेकलेस का भी ये काम करेगा फ्रेंड्स, इस तरीके से ये देखिए। अब इसके बाद जो हमारा सेकंड पार्ट था ना, बैक पार्ट, उसकी सिलाई हमने कर ली है नेक की। अब हमें शोल्डर की सिलाई करनी है, तो शोल्डर को दोनों सेट करें एंड सिलाई लगा लें। मैंने शोल्डर के ऊपर सिलाई कर ली। अब हमें इसके ऊपर स्लीव्स लगानी है, तो स्लीव्स के नीचे की साइड में हमने पहले ही फोल्ड करके सिलाई कर ली है। अब स्लीव्स को उल्टा करके फैब्रिक के ऊपर रखना है और शेड करेंगे और इसके ऊपर भी सिलाई लगा लेंगे। सो फ्रेंड्स, मैंने स्लीव्स भी जोड़ लिया। अब हमें इसके ऊपर फिटिंग की सिलाई देनी है, तो फैब्रिक को इस तरीके से उल्टा फोल्ड करना है और जो हमने मार्क किया है ना उसके अकॉर्डिंग हमें फैब्रिक के दोनों साइड में स्टिच करनी है फिटिंग की सिलाई। तो ये हमारा फर्स्ट साइड सेम जो हमारा सेकंड साइड है ना उसकी हमें लास्ट तक में सिलाई करनी है। तो चलिए हम फैब्रिक की फिटिंग कर लेते हैं टॉप पार्ट की। तो हमारी फिटिंग हो चुकी है, ये देखिए मैंने सीधा कर लिया इसे। अब हम बॉटम पार्ट की सिलाई करेंगे, उसके बाद हम ये जो टॉप पार्ट है ना उसे बॉटम में जोड़ेंगे। मैंने यहाँ पर एक लेस लिया है जिसकी मुझे बनानी है कमर बेल्ट। तो ये लेस को हम लगाएंगे कमर बेल्ट के लिए। तो हमने एक फैब्रिक लिया है, वो रेड वाला फैब्रिक, इससे हम थ्री बार फोल्ड करेंगे ताकि जो पीछे का पार्ट होगा ना वो थोड़ा सा मोटा हो जाए। तो इस तरीके से हमें इसे फोल्ड करनी है हाफ में, फिर देन हाफ में। और इसके ऊपर जो हमारा लेस है ना उसके साइज़ के अकॉर्डिंग इसे हम रखेंगे और हम इसे नीचे में सिलाई कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आपको इसके ऊपर सिलाई लगानी है और ये बहुत ईजी आप कमर बेल्ट बना सकते हो। अगर आप चाहो तो इसमें आप मोतियाँ लगा लो, इस तरीके से डेकोरेट करके आप इसका लुक और ज़्यादा इंक्रीज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पर सिंपल ही लुक दिया क्योंकि मेरा गॉन ऑलरेडी बहुत ज़्यादा हेवी हो गया था, इसलिए फ्रेंड्स इस तरीके से ये देखिए आपको उसके ऊपर सिलाई लगानी है। और हमें इसके ऊपर जो सिलाई की है ना वो हमें ऊपर और नीचे दोनों साइड में करनी है और नीचे का जो फैब्रिक निकला हुआ है ना साइड का उसे हमें फोल्ड करके सिलाई करनी है। और इसके ऊपर हम लगाएंगे हुक या फिर वो बटन आती है ना फ्रेंड्स, टिक टैक बटन, हम इसके ऊपर वो अप्लाई करेंगे। तो ये देखिए ये हमारी सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। कमर बेल्ट बनाना बहुत ही ईजी है। ये देखिए फ्रेंड्स पीछे की साइड से ही, और यहाँ पर हम लगाएंगे हुक या फिर हम इसके ऊपर लगा लेंगे टिक टैक बटन। तो कमर बेल्ट के बाद अब हमें सिलनी है बॉटम पार्ट। सबसे पहले ये जो फैब्रिक पे हमने निशान किया था ना, ये हमारा ऊपर का साइड है जो हमारे कमर के साइज़ के अकॉर्डिंग है। यहाँ पर हम जो हमारा नेट फैब्रिक है ना उसे रख कर हम बनाएंगे चून, गैदर्स देंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो भी आपको गैदर्स पसंद आए आप लगा लो। ऊपर की साइड में हमने टोटल थ्री मीटर फैब्रिक लगाया है, नीचे की साइड में हम लगाएंगे फोर मीटर, फिर देन उसके बाद लगाएंगे five metre fabric and last में सिक्स मीटर फैब्रिक। इस तरीके से करते हुए हम वन वन मीटर इंक्रीज़ करते जाएंगे, जिससे आपका फैब्रिक जो है ना बहुत ही अच्छा घेर देगा। ये हमारी फैब्रिक थ्री मीटर थी ना, तो मैंने उसे हाफ हाफ में कट किया, तो हमारी टोटल फैब्रिक और हमारा अरज भी बहुत ज़्यादा था, तो थ्री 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 फिफ्टीन सिक्सटीन मीटर फैब्रिक हमारी हो चुकी थी, इसके कारण मैंने जो सिलाई की है ना उसका घेर बहुत ज़्यादा बढ़ गया। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आप इसके ऊपर सेट करते जाएं एंड सिलाई करते जाएं और सेम यही सिलाई आपको दोहराते हुए फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ चारों प्लेस में करनी है। तो फ्रेंड्स देख लो आप कि किस तरीके से हमने सिलाई की है। और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, दोस्तों के साथ शेयर और हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। Keep supporting, your supports are really very useful. और नए नए ड्रेस डिज़ाइन सीखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को दबाना ना भूलें। आपको वीडियोस की नोटिफिकेशन बहुत फास्टली मिल जाएगी, जिससे आप यूनिक यूनिक डिज़ाइन के ड्रेस बनाना सीख सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये हमारा ऊपर की साइड में फ्रिल लग चुका है और सेम यही साइड इसी तरीके से सॉरी अप्लाई करते हुए मैंने तीनों साइड में फ्रिल लगा लिया। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा फर्स्ट साइड का फ्रिल और फिर हमें नीचे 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 करते हुए इसके जस्ट नीचे अब हमें यहाँ लगानी है फ्रिल, फिर हमें यहाँ लगानी है, फिर हमें यहाँ लगानी है फ्रिल। तीन फ्रिल अभी और लगानी है। तो चलिए फ्रिल की भी सिलाई कर लेते हैं। ये हमने one two three and then four चारों फ्रिल की सिलाई कर ली और नीचे की साइड में हमने इसे फोल्ड करके सिल भी लिया, जिसकी मैंने वीडियो आपको नहीं दिखाई। अब इसके बाद फ्रेंड्स जो हमारा फैब्रिक है ना, इसको हमें फोल्ड करना है हाफ में और हमें इसकी सिलाई करनी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो है ना आपको ना जो आपका नेट है उसे अलग सिलना है और जो अस्तर है उसे अलग सिलनी है। तो चलिए इसकी सिलाई कर लेते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स हमें नेट सिलनी होगी ताकि वो उल्टा होने के बाद अलग अलग शो करे, वरना साथ में सिलिएगा ना तो वो एक साथ हो जाएगा और जो ज़्यादा फ्रिल है वो फ्रिल नहीं आ पाएगा। ऊपर की सिलाई करते वक्त एक बात का ध्यान रखें कि आपका जो कमर साइज़ है उसके अकॉर्डिंग फैब्रिक लें। टॉप फैब्रिक से मेजरमेंट करने के बाद उसके अकॉर्डिंग सिलाई लगाएं। अब हमें फ्रिल की सिलाई करनी है अलग, फिर हमें फैब्रिक की सिलाई करनी है अलग। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने फ्रिल को सेट किया, फिर देन उसके ऊपर मैंने सिलाई लगा ली। ये हमारा फर्स्ट फ्रिल है। सेम यही प्रोसेस अप्लाई करते हुए आपको अपने चारों फ्रिल की सिलाई करनी है। मैं आपको बता देती हूँ कि सेकेंड टाइम में कैसे सिलाई करनी है। पहले ऊपर से सेट करें, फिर देन जहाँ पर आपने सेट किया है वहाँ पर रखें मशीन को, फिर उसके ऊपर यहाँ पर सिलाई कर ले। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से बराबर करें, फैब्रिक बराबर होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखें और इसके ऊपर सिलाई कर ले। ये जो फ्रिल है ना उसके नीचे हमने सिलाई नहीं की है, ये हमारा नेट फैब्रिक था तो हमने इसलिए सिलाई नहीं की है। अगर आपका दूसरा फैब्रिक होगा तो आप उसके ऊपर सिलाई कर सकते हो। फ्रिल की सिलाई हो चुकी है। इसके बाद ये देखिए मैं फ्रिल को अंदर डालूंगी, उसके बाद जस्ट फैब्रिक के ऊपर सिलाई करनी है। यहाँ पर आपको फ्रिल को नहीं दबाना है। ओके फ्रेंड्स, इस बात का ध्यान रखें कि फ्रिल के ऊपर सिलाई नहीं आनी चाहिए।
बस आपको इसी तरीके से पूरे में सिलाई कर लेनी है। Fabric को सेट करें एंड then सिलाई लगा लें। हमारी स्कर्ट की पूरी सिलाई हो चुकी है। अब इसके बाद हमें जो हमारा टॉप पार्ट था ना, उसे हमें इसमें जोड़ना है। तो ये जो हमारा कमर वाला प्लेस है उसे हम इस तरीके से रखेंगे Fabric के ऊपर और इस तरीके से सेट करते हुए हमें उल्टे में सिलाई लगानी है ताकि सिलाई अंदर जाए और हमारा Fabric बनकर ऊपर आ जाए। मैंने इसके ऊपर सिलाई लगा ली है और ये देखिए, ये हमारा फाइनल लुक। मैंने कमर बेल्ट में भी हुक लगा लिया था। और फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताएं। कोई भी क्वेरीज हो तो आप comment बॉक्स में पूछ सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। फिर मिलेंगे नई एंड इंटरेस्टिंग सी वीडियोस के साथ। Thanks for watching this video. Bye bye, take care, see you soon and also do subscribe. Subscribe button पर क्लिक करें। Bye bye.